Hi leaders, how you all, कैसे हैं आप सब? और एक लंबे समय के बाद हम लोग आज बात करने वाले हैं, क्योंकि जब से हम लोगों ने प्लान को अपडेट किया है तब से एक बहुत ही अच्छी चीज़ ये थी कि जितने हम होपफुल थे कि ये प्लान बहुत कमाल का डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम देगा, जितने हम होपफुल थे कि इस नए प्लान से आउटपुट जो आने वाला है, जो डिस्ट्रीब्यूशन में जो अपग्रेडेशन होने वाली है वो बहुत कमाल की होने वाली है, उतना ही एक अंदर से लोगों के जहन में ये भी था कि ये प्लान जो अपग्रेड हुआ है, ये अपग्रेड हुआ है या चेंज हुआ है। लोगों को ये लगने लग गया था कि अगर चार लेग नहीं चलेंगी, तीन नहीं चलेंगी, तो जो पहले दो टीम में काम कर रहे हैं उनको फ़ायदा होगा या नुकसान होगा। कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि जो तीसरी नहीं चलाएगा या चौथी नहीं चलाएगा उसके पे आउट पे कोई असर आ जाएगा, बहुत ड्रास्टिक चेंजेस तो नहीं हो जाएंगे, कहीं ऐसा हो कि हम जिस चीज़ को प्रमोट करने के आदी हैं वो उस तरीके से नहीं हो, बदल जाएं। हज़ारों तरह की कन्फ्यूजन्स हो सकती हैं। मार्केट भी कोशिश करता ही है, क्योंकि कंपटीटर्स का तो काम ही होता है कि कैसे न कैसे करके एक ऐसी स्थिति पैदा की जा सके कि जो लोगों में ट्रस्ट है, जो लोगों में फेथ है, जो लोगों में आगे बढ़ने का जज्बा है, जो लोगों में आगे चल के जीत हासिल करने का जज्बा है, बड़ी सेल करने का जज्बा है या बड़ी अचीवमेंट का जज्बा है, कैसे करके वो ढीला हो, कैसे करके वो टूटे, कैसे करके वो रिदम मोमेंटम जो आप लोग बनाते हो उस पर असर आए, ताकि लोगों को उसका फ़ायदा मिले। अब इसी दौर में पिछले 20-25 दिन से लगातार चल रहा था, ये होगा वो होगा, प्लान हो गया है, चार लाख का हो गया है, दो वालों के लिए ये बदल जाएगा, तीन वालों के लिए वो बदल जाएगा। एक्टिव बोनस वालों का एक्टिव बोनस वालों का पे आउट बढ़ा, पहली चीज़। पच्चीस पच्चीस हज़ार बिजनेस वॉल्यूम करने वालों का पे आउट और बढ़ा, पाँच पाँच हज़ार बीवी करने वालों का पे आउट बढ़ा, साढ़े सात सात हज़ार बीवी करने वालों का पे आउट बढ़ा, दस दस हज़ार बीवी करने वालों का पे आउट भी पिछले पहले से बढ़ा। आ, जो लोग कार फंड ले रहे थे, जो लोग अपना एक्टिव बोनस ले रहे थे, उनका पे आउट अच्छा आया। और सबसे बड़ी चीज़, पच्चीस पच्चीस हज़ार बीवी पे जो पहले पे आउट आ रहा था, अब लगभग उससे दो गुने के करीब ज़्यादा पे आउट आया। इनफैक्ट दो गुना से भी ज़्यादा पे आउट आया। तो एक बड़ी जो अचीवमेंट रही वो ये रही कि पच्चीस पच्चीस हज़ार बिजनेस वॉल्यूम पे जहां पहले जो पे आउट आता था पुराने डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में, जैसे ही नया डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम आया तो वो उनका पे आउट भी दो गुने के करीब बढ़ा। और पे आउट जब डबल होता है, पे आउट जब दो गुना बढ़ता है, तो उसका असर तो मार्केट में देखने को मिलता है। उसके बाद पचास पचास हज़ार बीवी फ्लैगशिप को छोड़ देते हैं, सुपर फ्लैगशिप को छोड़ देते हैं, मेगा फ्लैगशिप को छोड़ देते हैं। जो सबसे कमाल की चीज़ हुई, वो कमाल की चीज़ क्या थी कि हाउस फंड पे जो पे आउट आ रहा था वो हाउस फंड वाले का पे आउट बढ़ गया। एक एक लाख बीवी वाले का जो पे आउट आ रहा था उसका पे आउट बढ़ गया।
और ये बहुत सारे लोग कहते होंगे जी अरे पच्चीस पच्चीस हज़ार बीवी पे तो सात हज़ार आया, साढ़े सात हज़ार आया, पहले क्या आता था? जब पहले क्या आता था, पहले आता था तीन हज़ार बत्तीस सौ, और तीन हज़ार बत्तीस सौ से अगर वो सात हज़ार हो गया तो आपका इनकम हो गया दो गुना से ज़्यादा। यानी कि इस बिजनेस प्लान ने पहले में जो जो बिजनेस प्लान में जो लोग काम करते थे उन सब की इनकम को बढ़ाने का काम किया। लोग कंफ्यूजन सब भी करेंगे लोग, लेकिन उन लोगों का क्या हुआ जिन लोगों ने थोड़ा सा भी काम तीसरी और चौथी टीम के साथ किया, वहाँ पे वो रिवोल्यूशन क्रिएट हुआ, वहाँ पे वो पे आउट क्रिएट हुए, वो पॉइंट वैल्यू आई कि वो अपने आप में ये बताने के लिए काफ़ी है कि इंडस्ट्री में काम करने के लिए अगर दो लाख साठ हज़ार बीवी भी कोई कर रहा है तो वो इंसान का पे आउट जो बन रहा है वो पे आउट मार्केट में ये बताने के लिए काफ़ी है कि क्यों हम बेस्ट डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, क्यों हमारी कंपनी सबसे बेहतरीन पे आउट देने वाली कंपनीज में आती है। और सबसे बड़ी चीज़ मैं हमेशा कहता हूं, कुछ एक लोग कहेंगे ये नहीं हुआ तो वो नहीं हुआ तो नहीं हुआ तो, तो कुछ भी नहीं हुआ हो सकता है। ये नहीं हुआ तो पच्चीस पच्चीस हजार बीवी नहीं हुए तो ढाई ढाई हजार बीवी नहीं हुए तो पचास हजार पचास हजार बीस हजार दस हजार नहीं हुए तो पचास हजार पचास हजार दस हजार नहीं हुए तो पाँच हजार पाँच हजार पाँच हजार पच्चीस सौ एक नहीं हुए तो नहीं हुए तो हम कहीं पे भी उठा सकते हैं कि ये नहीं हुआ तो वो नहीं हुआ तो। मुद्दा है लाइफ में नहीं हुआ से कोई चेंज नहीं आता, जो भी पॉजिटिव चेंज आता है अगर हमने कर दिया तो, अगर हम इसे कर पाए तो, अगर ये हो गया तो, दो ही चीजें हैं हमेशा रहेंगी, किसी भी चीज के साथ रहेंगी। मैं खुश रह पाया तो, मैं खुश नहीं रहा तो, ये हो गया तो, वो नहीं हुआ तो, ये तो हमेशा रहेगा, दोनों ही पक्ष हमेशा रहेंगे। ये हो गया तो, वो नहीं हुआ तो, फला हो गया तो, ये नहीं हुआ तो, दोनों ही चीजें रह गई। आप दोनों ही चीजों में अंतर देखो, नहीं हुआ तो, नहीं हुआ तो भी you are best generation plan, और हो गया तो आपके मुकाबले में ही कोई नहीं है, आपके मुकाबले में ही कोई नहीं है। जीत किसी काम के नहीं होने से नहीं होती है, किसी काम के करने से होती है। और वो काम जब आसान हो, जब साठ हजार बीवी, पच्चीस हजार पच्चीस हजार बीवी करके, साथ में पांच हजार बीवी और पच्चीस सौ एक बीवी करके, अगर सत्तावन हजार पांच सौ एक बीवी करने से एक बड़ी इनकम जनरेट हो सकती है, तो मुझे लगता है वो लीडर्स करेंगे। मुझे लगता है पचास हजार पचास हजार में जो पहले आ रहा था वही आए, पच्चीस पच्चीस हजार में जो पहले आ रहा आ नहीं रहा था उससे दो गुना आए, और तीसरी और चौथी चलाने से वो और बढ़ जाए, तो ये बहुत बड़ा रिवोल्यूशन क्रिएट करता है। और कमाल की बात मालूम है क्या है, जितनी भी कंफ्यूजन्स थी, जितनी भी बातें थी कि दो पे आएगा नहीं आएगा, ये होगा वो होगा, ये नहीं होगा वो नहीं होगा, तो कमाल की बातें ये थी कि इस बार जो कल दस तारीख आई उसने वो सारी कंफ्यूजन्स खत्म कर दी।
लोगों को पता चल गया कि पहले जब वो एक्टिव बोनस बनाते थे तो क्या पे आउट आता था और अब जब एक्टिव बोनस बना तो क्या पे आउट आया। जहां लोग कहते थे इस कंपनी में दो सौ रुपए का, तीन सौ रुपए का पे आउट आता है, वहां पांच सौ रुपए से ऊपर एक्टिव बोनस पे पे आउट आया, क्योंकि परफॉर्मेंस बोनस और फ्लैगशिप ने कमाल किया। जहां लोग पच्चीस पच्चीस हजार बीवी पे तीन हजार का पे आउट लेते थे, वहां साढ़े सात हजार का पे आउट आया, सात हजार का पे आउट आया, तिहत्तर सौ रुपए का पे आउट आया। ये कमाल था। और किसी ने अगर साइड में सिर्फ पच्चीस सौ एक बीवी किए होते तो उसका और पे आउट बढ़ गया होता, नहीं किया होता तो भी उसका पे आउट पच्चीस पच्चीस हजार पे हो गया। अब कुछ लोग बात करेंगे चौबीस चौबीस हजार रह गए तो साहब अगर जीरो ही रह गया तो आपकी कंपनी दावा करती है क्या जीरो ही रह गया तो कुछ देंगे? रहने को तो जीरो भी रह सकता है, रहने को तो पच्चीस सौ पच्चीस सौ से नीचे भी रह सकता है, वहां पे भी परफॉर्मेंस बोनस आएगा। दो दो हजार बीवी रह गया तो, हजार हजार बीवी रह गया तो, एक ही टीम में एक लाख बीवी आया, दूसरी में जीरो बीवी आया तो, ये हो गया तो वो नहीं हुआ तो, ये तो हजारों बातें थी, हजारों बातें हैं, हजारों बातें रहेंगी। लोग ये बोलेंगे चौबीस चौबीस हजार पे क्या होगा, ढाई ढाई हजार पे क्या होगा, तीन तीन हजार पे क्या होगा, चार चार हजार पे क्या होगा। पहले जब आदमी चार चार हजार बीवी करता था तो चार चार हजार बीवी करने वाले को मिलता क्या था? आज उसे एक सौ साठ रुपया तो सिर्फ फ्लैगशिप का अलग आ जाएगा, पांच हजार और ढाई हजार करते ही एक तरफ सात हजार हो गया, एक तरफ चार हजार हो गया। पहले में क्या आता था, अब क्या आएगा? हम ये नहीं बात करते कि क्या नहीं होगा, हम हमेशा ये बात करते हैं अगर ये हुआ तो क्या होगा। और यकीन मानना मेरे दोस्त, हमने जो भी अपडेशन किया है उस अपडेशन में नीचे से लेके ऊपर तक हर किसी का पे आउट बढ़ा है। आप सेम बिजनेस डालिए, जितनी भी अच्छी कंपनियां हैं, जितनी भी बेहतरीन कंपनियां हैं, उन कंपनीज के साथ आप हमारे डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को, आप हमारे प्रोडक्ट को, आप हमारे पे आउट को कंपेयर कीजिए। आने वाले समय में और अच्छी कंपनियां आएंगी। कुछ एक साथी हमारे कहीं पे गए हैं, उनके लिए भी मेरी विशेष है कि वो अच्छा काम करें, बेहतरीन काम करें, खुद को प्रूव करें, क्योंकि कभी भी जो बड़ा पे आउट बनेगा वो काम से ही बनेगा। आप जितना अच्छा काम करेंगे, आप जितना बढ़िया काम करेंगे, आप जितना बड़ा टर्नओवर करेंगे, आप जितने सही प्रैक्टिस अपनाएंगे, उतना ही आप आगे बढ़ेंगे। और मैं हमेशा कहता हूं, कोई कुछ भी करे साहब, हमारी आइडियोलॉजी को तो कॉपी करना ही पड़ेगा, हमारी सोच को तो कॉपी करना ही पड़ेगा। अफोर्डेबल प्राइसिंग पे तो बात सभी को करनी पड़ेगी, चाहे कोई हमारे साथ थे नहीं थे, आगे बढ़ गए, उनको भी उनको भी वही बातें करनी पड़ेंगी, उनको भी बात करनी पड़ेगी बिजनेस प्लान इजी होना चाहिए, उनको भी बात करनी पड़ेगी प्राइस क्या होना चाहिए, उनको भी बात करनी पड़ेगी। पर जो सबसे मुश्किल काम है जिस पे अगर आप खरे उतरोगे तो मुझे सबसे ज़्यादा खुशी होगी, और मुझे खुशी होती है आप और और ज़्यादा खुशी होगी जब आप सिद्धांतों के साथ भी खरे उतरोगे, जब आप हेलीकॉप्टर एंट्री भी नहीं दोगे, जब आप किसी की टीम को इधर से उधर भी नहीं करोगे तो और ज़्यादा खुशी होगी, क्योंकि हम भले ही अलग हो जाएं लेकिन अगर हमारी आइडियोलॉजी अच्छी है, चाहे मेरी चाहे आपकी, या चाहे कोई छोड़ के गया है या आने वाला है कोई इंडस्ट्री में या कोई पुरानी इंडस्ट्री वाला है, जब जब वो अच्छी आइडियोलॉजी को अपनाएगा तब तब ये इंडस्ट्री ग्रो करेगी और जितना ये इंडस्ट्री ग्रो करेगी उतना इस इंडस्ट्री में काम करने वाले लोगों को फायदा होगा। हर एक लीडर अच्छा होता है, मजबूरी हो सकती है, कंपनी नहीं समझ में आई हो सकती है, मैनेजमेंट के साथ बात नहीं बनी हो सकती है, आइडियोलॉजी नहीं मिली हो सकती है, उतने स्कोप पे नहीं पहुंच पाए हो जहां आप पहुंच सकते थे, आपको लगता हो कि आप बहुत बड़े लीडर हैं, आपको अलग फैसला लेना पड़ सकता है। जीवन में अलग होने का फैसला लेना या अलग राह पे चुनना कोई बड़ी बात नहीं, कोई बुरी बात नहीं। मैं हर जाने वाले लीडर से या आने वाले लीडर को हमेशा एक ही चीज कहता हूं कि भैया लाइफ में फैसले लेना आसान नहीं होता है और फैसलों को साबित करना बहुत मुश्किल होता है। इसलिए आप जो फैसला लेते हो उस फैसले को पूरा करो, उस पर खरे उतरो, उसको प्रूफ करके दिखाओ, आगे बढ़ो, अचीव करके दिखाओ, ताकि लोगों का आपके प्रति, इस इंडस्ट्री के प्रति, आपकी कंपनी के प्रति, आपकी कंपटीटर कंपनी के प्रति भरोसा ज्यादा बढ़े। जितने ज्यादा लोग इस इंडस्ट्री में कामयाब होंगे उतना ज्यादा इस इंडस्ट्री को लेके लोगों को भरोसा बढ़ेगा। वो अलग बात है आप हमारे साथ कामयाब हो जाएं, आप हमारे से अलग कामयाब हो जाएं, आप कहीं पे भी कामयाब हो जाएं, पर मैं चाहता हूं सब लोग जो इस इंडस्ट्री में काम करते हैं वो कामयाब हो जाएं, क्योंकि उनके कामयाब होने से ही इस इंडस्ट्री का फायदा है, उनके कामयाब होने से ही इस इंडस्ट्री में काम करने वाले लोगों का फायदा है और उनके कामयाब होने से ही कस्टमर बेस का फायदा है। क्योंकि साहब मैं हमेशा कहता हूं मार्केट बदल देंगे, मार्केट बदल देंगे मतलब डायरेक्ट सेलिंग की मार्केट बदल देंगे। जहां वॉकिंग कस्टमर नहीं आता वो आएगा, जहां आम ग्राहक डायरेक्ट सेलिंग का प्रोडक्ट महंगा मान के नहीं खरीदता वो खरीदेगा। मार्केट उसे बदलना ही कहते हैं। जब आप ट्रेडिशनल मार्केट के बायर को, उसके कस्टमर को एक डायरेक्ट सेलिंग के प्लेटफॉर्म पे ले आए और वो आपका रेगुलर कंज्यूमर हो जाए, वो आपका परमानेंट कस्टमर हो जाए, वो आपके प्रोडक्ट को यूज करे, तारीफ करे और दोबारा खरीदने को तैयार हो जाए, क्योंकि मैक्सिमम डायरेक्ट सेलिंग कंपनीज के प्रोडक्ट रीपर्चेज नहीं होते हैं, उनकी रीसेल नहीं होती है। अगर आप पहली सेल देखोगे तो हर कंपनी की बहुत अच्छी है, पर जब रीपर्चेज की बात आएगी, रीसेल की बात आएगी, वो ही कंपनी सर्वाइव कर पाती है जिस कंपनी के पास एक अच्छा प्रोडक्ट है, अफोर्डेबल प्राइस पे है, बढ़िया क्वालिटी है, सिस्टम अच्छा है, लोगों को डिलीवर करती है, पैकिंग अच्छी है। ये जब आप करोगे तो इस इंडस्ट्री को आप ग्रोथ दोगे, इस इंडस्ट्री को आप बदलोगे, क्योंकि ये इंडस्ट्री कभी भी कस्टमर फ्रेंडली, कंज्यूमर फ्रेंडली नहीं रही। अगर आपने इस इंडस्ट्री को कंज्यूमर फ्रेंडली बना दिया तो इसका मतलब ये है कि आपने इस इंडस्ट्री को बदल दिया। ये इंडस्ट्री सिद्धांतों पर जितना चले उतना अच्छा है, जितनी हेलीकॉप्टर एंट्रियां होंगी उतना इस इंडस्ट्री के लिए बुरा है, जितना ये टीमें किसी की स्नैच होकर इधर से उधर होंगी उतना इस के लिए बुरा है, जितना ये कस्टमर फ्रेंडली नहीं बनाएगी उतना इस इंडस्ट्री के लिए बुरा है। तो सबसे पहले तो मैं ये चाहता हूं कि हर साथी, चाहे वो हमारे साथ है, चाहे वो हमारे कंपटीशन में है, चाहे वो नया है, चाहे पुराना है, वो एक चीज का जरूर ध्यान रखे कि कंपनी प्रोडक्ट ऐसे बनाएं जो दिखने में भी अच्छे हों, क्वालिटी में भी अच्छे हों, कस्टमर फ्रेंडली हों और उसे ले पाए, क्योंकि ये बिजनेस डुप्लीकेशन का बिजनेस है। जितना इजीली लोग आपको डुप्लीकेबल बिजनेस को, मतलब जितना लोग आपको कॉपी कर पाएंगे उतना इस बिजनेस में ग्रो करना आसान हो जाएगा। आप कहीं पे भी रहें पर इस इंडस्ट्री के लिए एक चीज का ध्यान रखें, हर वो सिस्टम जो ग्रोथ देता है अच्छा होता है, हर वो सिस्टम जो अफोर्डेबल प्राइस पे कस्टमर को कनेक्ट कर सकता है अच्छा होता है। और मैंने अभी अभी एक स्टेटमेंट जारी की है जो मैं पहले भी देता रहा हूं और उसको हमने हमेशा अचीव किया है। और अब अगली स्टेटमेंट क्या है, नब्बे दिन में एक ऐसा माहौल बना देंगे कि हर तरफ से आपको ये समझ में आना शुरू हो जाएगा क्यों अचीवर्स बनते हैं। कल जो पे आउट आया उस पे आउट ने मुझे अपने आप में ये कहने के लिए मजबूर कर दिया कि मैं ये बोल सकूं कि हम अगले छह महीने में पांच सौ से ज्यादा ऐसे अचीवर्स ले आएंगे जो एक लाख रुपए से ऊपर के पे आउट पे आए, क्योंकि पिछले ही महीने तेईस ऐसे नए लोग एक लाख के से ऊपर के पे आउट पे गए हैं जो कभी हमारे सिस्टम में एक लाख के आसपास भी नहीं थे। यानी कि एक ही महीने में तेईस लोगों का नया एक लाख से ऊपर चले जाना अपने आप में यह बताने के लिए काफी है कि नया business plan, updated business plan क्यों ज्यादा लोगों को सक्सेसफुल बनाएगा। मजा तभी आएगा। मैं हमेशा कहता हूं दो हज़ार बीस के बाद अगर हम बात करें उस चीजों की जिन चीजों में हम हमेशा बात करते रहे हैं, पे आउट, इनकम, ये आती है सेल से, सेल आती है प्रोडक्ट से, प्रोडक्ट की क्वालिटी से, उसके प्राइस से, उसकी कनेक्टिविटी से, कितने आप एफर्ट डालते हो उस पर। और ये जैसे ही हमने किया तो एक अच्छी चीज ये हुई है कि आदमी दो ढाई लाख बीवी करके, दो लाख साठ हजार बीवी करके आसानी से उस टारगेट की तरफ बढ़ रहा है जहां उसे अपना घर चलाना बिल्कुल आसान नजर आए। मैं हमेशा कहता हूं सर आप कंपेयर कीजिए जिसको करना है, सत्रह हजार पांच सौ एक बीवी किसी भी कंपनी में डालिए और चेक कीजिए कहां अच्छा आता है। ढाई ढाई हजार बीवी डालिए, चेक कीजिए कहां अच्छा है। पांच हजार ढाई हजार बीवी डालिए, पता चलेगा कहां अच्छा आएगा। पांच पांच हजार बीवी डालिए, पता चलेगा कहां अच्छा आएगा। पांच हजार पांच हजार पांच हजार पच्चीस सौ एक बीवी डालिए, पता चलेगा कहां अच्छा आता है। पच्चीस हजार पच्चीस हजार पांच हजार पच्चीस सौ एक बीवी डालिए, पता चलेगा कहां अच्छा आता है। यानी सिर्फ सत्तावन हजार पांच सौ बी पांच सौ एक बीवी पे आप कंपेयर कर लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा हमारा बिजनेस प्लान क्या है। पचास हजार पचास हजार दस हजार डाल के देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा हमारा बिजनेस प्लान क्या है। पचास हजार पचास हजार बीस हजार दस हजार डाल के देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा हमारा बिजनेस प्लान क्या है। और ये भी नहीं कर सकते तो पचास हजार पचास हजार पांच हजार पच्चीस सौ एक भी डाल के देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा बिजनेस प्लान क्या है। एक लाख एक लाख बीस हजार दस हजार डाल के देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा बिजनेस प्लान क्या है। पचास हजार पचास हजार के बाद अगर आप एक लाख एक लाख बीस चालीस हजार, बीस हजार डाल के देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा बिजनेस प्लान क्या है। सर बिजनेस प्लान जैसे जैसे आगे बढ़ेगा, बिजनेस जैसे जैसे आगे बढ़ेगा, सेल जैसे आगे बढ़ेगी, वैसे वैसे ये इस बिजनेस प्लान में अचीवर्स पैदा होंगे। और हमारे बिजनेस प्लान के कल के पे आउट ने ये बता दिया है कि क्यों हमारा अपडेटेड प्लान इंडस्ट्री का सबसे बेहतरीन प्लान है। और आज एक और चीज मैं बहुत आ, मतलब कॉन्फिडेंस के साथ बोल सकता हूं साहब, अब बिजनेस प्लान बदलने का दौर चलेगा। अगले छह महीने में हम इस बिजनेस प्लान को सक्सेसफुल मॉडल बना देंगे। अगले छह महीने में ये डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम चिल्ला चिल्ला के बताएगा कि इसमें अचीवर्स क्यों जल्दी निकलेंगे, इसमें पे आउट क्यों बड़े बनेंगे। और वहीं दूसरी तरफ बहुत सारे लोगों को अपने बिजनेस प्लान को अपग्रेड करना पड़ेगा। नई कंपनियां भी हो सकती हैं, पुरानी भी हो सकती हैं, बहुत पुरानी भी हो सकती हैं, आज खुलने वाली भी हो सकती हैं, कल खुलने वाली भी हो सकती हैं। मार्केट में जब पॉजिटिव चेंज आता है तो लोगों को फॉलो करना पड़ता है। अब दो ही लोग होते हैं, एक उस चेंज को लाने वाले और दूसरे उसे फॉलो करने वाले। और साढ़े चार साल में साहब उस चेंज को लाने वाले लोगों में अगर किसी का सबसे ऊपर नाम है तो OK LifeCare के लीडर्स का है, वो OK LifeCare के अर्नर्स का है, OK LifeCare के अचीवर्स का है, वो OK LifeCare की मैनेजमेंट का है, वो हम सब का है। अब पिछले साढ़े चार साल में हमने हर चीज को लीड किया है, किसी को फॉलो नहीं किया है। तो अभी भी आप ये मान के चलिए जो आपने अपडेटेड चेंज किए हैं, जो आपने अपडेशंस किए हैं, वो इतने बढ़िया और इतने शानदार हैं कि उन चेंजेस को लोगों को कॉपी करना पड़ेगा, फॉलो करना पड़ेगा। और अगर वो फॉलो करते हैं तो इससे पूरी इंडस्ट्री को फायदा होगा। जैसे अगर आज कोई अफोर्डेबल प्राइसिंग को फॉलो करता है तो पूरी इंडस्ट्री को फायदा होता है। आज कोई अगर बगैर रिपर्चेज परचेज की कंडीशन लगाए बिना इनकम रिलीज करने की बात करता है कि आपको सेल्फ परचेज करने की जरूरत नहीं है हमारे यहाँ पे आउट लेने के लिए, तो वो इंडस्ट्री का फायदा है। आज कोई सही पैकिंग, अफोर्डेबल प्राइसिंग के साथ साथ में सही डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम दे रहा है, उससे कंपनी का फायदा है। आज कोई एथिक्स को फॉलो कर रहा है, उससे पूरी इंडस्ट्री का फायदा है। मैं हमेशा एक ही चीज कहता हूं, वही काम करो जिससे पूरी इंडस्ट्री का फायदा होता हो। विरोध हमेशा होगा, अच्छे का और ज्यादा होगा, बहुत अच्छे का बहुत ज्यादा होगा। और आप अगर वो काम कर रहे हैं जो लोगों को हजम ही नहीं होता है, डाइजेस्ट ही नहीं होता है, और लोग बोले अरे ये बगैर ऐसा किए कैसे कर पा रहा है, ये अफोर्डेबल कैसे दे पा रहा है, इसका डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम ऐसा कैसे है, अरे ये वो कंपनी कैसे है जो ये कहती है कि भैया हम आपको एक लाख नहीं दे सकते, अरे ये कंपनी कैसे है जहां ऊपर एंट्रियां नहीं मिलती, अरे ये कंपनी ऐसे कैसे चला पा रहे हैं कि इसकी टीम उधर से उधर नहीं होने देते हैं। साहब यही तो एक खास बात है हमारी, हमने हर वो काम को किया है जो बिजनेस में करने के लिए पेशेंस चाहिए, जुनून चाहिए, इरादा चाहिए, इंतजार चाहिए। क्योंकि रातों रात अगर आपको कामयाब होना है तो ये सारे काम करके बहुत आसानी से हुआ जा सकता है। लेकिन साढ़े चार साल बाद भी अगर ये काम हमारी ऑर्गेनाइजेशन में नहीं होते हैं, इसका मतलब हमने कभी शॉर्टकट वाला रास्ता चुना ही नहीं, इसका मतलब हमने आसान राह कभी चुनी ही नहीं, इसका मतलब हमने रातों रात कैसे कामयाब हुआ जा सकता है ये कभी सोचा ही नहीं। मैं हमेशा कहता हूं साहब, एक लीडर दिन रात मेहनत करता है, हर ना वो तीज देखता है, ना वो त्योहार देखता है, ना वो दोस्तों की शादी देखता है, ना वो परिवार की शादी देखता है, ना वो घर पे समय पे पहुंचता है। वो हमेशा अपनी टीम को, अपनी सेल को, अपने प्रोडक्ट को बिल्ड करने में लगा रहता है। और जब वो अपनी टीम बिल्ड कर चुका होता है, अपनी सेल बिल्ड कर चुका होता है, जब उसकी बिजनेस से उसकी इनकम आना शुरू होती है, तब पता चलता है उसी कंपनी में किसी और लीडर ने उसकी टीम तोड़ ली, दाएं से बाएं हो गई। साहब एक बार सोचना, उसके दिल पे क्या गुजरेगी जिसने अपने घर को पूरा समय नहीं दिया उस बिजनेस को बिल्ड करने के लिए, जिसने कोई त्योहार नहीं मनाया उस बिजनेस को बिल्ड करने के लिए, जिसने रोज घर वालों से सुने तू कब घर समय पे आएगा, लेकिन उसने सेक्रीफाइस नहीं किया उस बिजनेस को बिल्ड करने के लिए। अगर आपकी कंपनी इस दर्द को जानती है, क्यों जानती है? क्योंकि हमने वो बिजनेस किया हुआ है। और जब ऐसा किसी कंपनी में होता है तो कितने सपने टूटते हैं, कितना जुनून बिखरता है, कितनी तकलीफें होती हैं, इसका अंदाजा वही लगा सकता है जिसके साथ कभी ऐसा हुआ हो। एथिक्स पे चलना, अफोर्डेबल प्राइसिंग की बात करना, बगैर कंडीशंस के बिजनेस प्लान होना, सेल्फ परचेज तक जरूरी नहीं होना, बहुत सारी ऐसी अच्छी चीजें हैं जो हमें अलग बनाती हैं। और मैं हमेशा एक ही चीज कहता हूं हर आने वाली कंपनी को और पुरानी कंपनी को कि वो जितना बेहतर सिस्टम को अपनाएंगी उतना बेहतर वो कर पाएंगी। तो हर आदमी को एक ही चीज के साथ चलना चाहिए और वो चीज क्या है? अपडेशन। जब तक आप अपडेटेड नहीं होगे आप बेहतर नहीं कर पाओगे। और हमने एक अपडेशन किया और मुझे उम्मीद है इस अपडेशन को बहुत सारे लोग आने वाले समय में कॉपी करने वाले हैं। और ये गौरव की बात नहीं है, ये कोई घमंड की बात नहीं है, ये एक अच्छी बात है। कभी भी कोई भी अच्छी शुरुआत कर सकता है और अच्छी शुरुआत को फॉलो करना हमेशा ही इंडस्ट्री के लिए बेहतर होता है। हम सब मिलके इस मिशन को और आगे लेके जाएंगे और अगले छह महीने में ऐसे ऐसे रिकॉर्ड बनाएंगे जिसकी लोगों ने कल्पना नहीं की होगी। अगले छह महीने अचीवर्स के नाम। हमने पहले भी कभी नहीं बोला हम क्या टर्नओवर करेंगे, हमने पहले भी कभी टर्नओवर के टारगेट्स नहीं लिए। हमने जब भी टारगेट लिया एक ही टारगेट लिया कि हमारे लीडर्स के पे आउट कैसे बढ़ेंगे, हमारे यहां काम करने वाले लोगों की इनकम कैसे बढ़ेगी, हमारा डायरेक्ट सेलर कैसे ग्रो करेगा, उसकी इनकम कैसे बढ़ेगी, और इसी तरफ हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। इस बार स्वीट ब्लिस बहुत ऐतिहासिक होने वाला है और लोगों को यह बताने वाला है क्यों OK LifeCare अगले छह महीने में इंडस्ट्री की बेस्ट कंपनी बनने जा रही है, क्यों यहाँ के लीडर सबसे बड़े अचीवर्स बनने की रेस में शामिल हो रहे हैं, क्यों यहाँ के एक नए नए डिस्ट्रीब्यूटर जो अच्छे से अपने काम को करते हैं, अपनी सेल को बिल्ड करते हैं, हमारे अफोर्डेबल प्राइसिंग के कारण, हमारी एथिकल पॉलिसीज के कारण, हमारी स्पोर्ट्स सिस्टम के कारण, हमारे एजुकेशन सिस्टम के कारण क्यों हमारे लोग अगले छह महीने में सबसे ज्यादा अचीवर्स निकालने वाले हैं। हमारा मिशन है हम सबसे ज्यादा अचीवर्स निकालें। हमारा मिशन है हमारे साथ काम करने वाले डायरेक्ट सेलर्स पॉजिटिव दिशा में आगे बढ़े, उनकी इनकम बढ़े, उनको ग्रोथ मिले, क्योंकि ग्रोथ इज लाइफ. जब जब ग्रोथ मिलती है तो आप बेहतर कर पाते हो। और मुझे यही लगता है कि हमारा मिशन एक ही है, अगले तीन महीने में हम वो प्लेटफॉर्म क्रिएट कर देंगे जो आप लोगों को आने वाले रस्तों को और आसान बनाएगा, आपकी सेल को और आसान बनाएगा, आपके प्रोडक्ट को और अच्छे से बिल्ड कर पाएगा, आपके बिजनेस सिस्टम को और अच्छे से बिल्ड कर पाएगा। आइए मिलके लगते हैं स्वीट ब्लिस में, हम देखते हैं और क्या-क्या होने वाला है जो मार्केट को एक नई दिशा देने वाला है। ये स्वीट ब्लिस मेरे लिए मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट है और शायद हर OK LIFE CARE में काम करने वाले लीडर के लिए उसका ड्रीम प्रोजेक्ट होगा। ये ड्रीम इवेंट, ये ड्रीम प्रोजेक्ट, मैं एक ही चीज कहता हूं कि इसके बाद मार्केट में एक नया मोमेंटम और एक नया माहौल बनेगा जिससे अचीवर्स की एक बड़ी लाइन शायद लग जाए। क्यों शायद क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि हमेशा चीजें इस बात पे डिपेंड करती हैं कि आप उन्हें किस तरीके से करते हैं। हमारा पहला टारगेट है हमारे लीडर्स, हमारा पहला टारगेट है हमारे डायरेक्ट सेलर्स, वो कैसे ज़्यादा इनकम तक पहुंच सकते हैं। वो तभी ज़्यादा इनकम तक पहुंच सकते हैं जब आपकी सेल बढ़ेगी, और सेल तब बढ़ेगी जब आपके पास सिस्टम होगा, प्रोडक्ट होगा, प्रोडक्ट की क्वालिटी होगी, पैकेजिंग होगी, और उसके बाद सेफ्टी, सिक्योरिटी और ये गारंटी होगी कि कोई आपके बने हुए बिजनेस को स्नैच ना कर ले, आपसे इधर से उधर ना ले जाए। और यही हमारी ताकत है। आइए मिलके बिल्ड करते हैं, क्योंकि मेरा मानना ये महीना बहुत सारे रिकॉर्ड तोड़ने वाला महीना होने वाला है। ये महीना बहुत बड़े-बड़े पे आउट्स बनाने वाला महीना हो सकता है। अगले तीन महीने बहुत बड़ा रिदम और मोमेंटम क्रिएट करने वाले हैं, और अगले छह महीने में हम वो कंपनी होंगे जिसमें एक लाख से ज्यादा डायरेक्ट सेलर्स एक लाख रुपए महीने से ऊपर कमाएंगे। यही हमारा टारगेट है और इसी मिशन पे हम लोग काम करेंगे। आइए मिलके एक नई दिशा में आगे बढ़ते हैं। Thank you, thank you very much, love you all.